C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की इतिहास की ध्वनी पाठे पुस्तक हमारे अतीत हमारे अतीत ध्वनी पाठे पुस्तक में अब सुनते हैं अध्याय ग्यारह शीर्शक है इमारतें, चित्र और किताबे प्रिष्ट संख्या 114 मरुत सामी आज बहुत खुश था पहियदार कुर्सी में बिठा कर उसका भाई उसे कुतुब मिनार्ज दिखाता हुआ प्रसिध लोह स्तंख के सामने ले आया धूल भरे पत्रीले रास्तों से रैंप के सहरे यहां तक आना काफी मुश्किल था अपने इस अनुभव को मरुत सामी कभी नहीं भूल पाएगा इस प्रिष्ट पर एक बॉक्स है और जिसका शीर्षक है धातु विज्ञान आईए सुनते हैं यहां क्या लिखा है प्राचीन भारतिये धातु विज्ञानिकों ने विश्व धातु विज्ञान के क्षेत्र में प्रमुख योगदान दिया है पुरा तात्विक खुदाई ने यह दर्शाया है कि हरप्पा वासी कुशल शिल्पी थे और उन्हें तांबे के धातु कर्म या धातु शोधन की जानकारी थी उन्होंने तांबे अर्टिन को मिला कर कांसा भी बनाया था जहां हरप्पा वासी कांसी युग से जुड़े थे वहीं उनके उत्तराधिकारी लौह युग से संबध्ध थे भारत अत्यंत विक्सित किस्म के लोहे का निर्मान करता था खोटा लोहा, पिटवा लोहा और धलवा लोहा और आईए अब चलें पाट की और पाट से पहले एक स्तंब का चित्र इस प्रिष्ट पर है और इसका शिर्षक है लोह स्तंब अब पाट लोह स्तंब, महरोली यानि दिल्ली में कुतुब मिनार के परिसर में खड़ा यह लोह स्तंब भारतिय शिल्पकारों की कुशलता का एक अद्भुत उदाहरन है इसकी उचाई 7.2 मीटर और वजन 3 टन्स से भी ज्यादा है इसका निर्मान लगभग 1500 साल पहले हुआ इसके बनने के समय की जानकारी हमें इस पर खुदे अभी लेक से मिलती है इसमें चंदर नाम के एक शासक का जिक्र है जो संभवत गुप्त वन्ष जिसके बारे में अध्याय दस में हमने पढ़ा के थे आश्चरे की बात है कि इतने वर्षों के बाद भी इसमें जंग नहीं लगा है इंटों और पत्थरों की इमारते हैं हमारे शिल्पकारों की कुशलता के नमूने स्टूपों जैसी कुछ इमारतों में देखने को मिलते हैं स्टूप का शाब्दिक अर्थ टीला होता है हालां कि स्टूप विभिन आकार के थे कभी गोल या लंबे तो कभी छोटे या बड़े उन सब में एक समानता है प्राया सभी स्टूपों के भीतर एक छोटा सा डिब्बा रखा रहता है इन डिब्बों में बुद्ध या उसके अनुयाईयों के शरीर के अवशेश जैसे दात, हड़ी या राख या उनके द्वारा प्रयुक्त कोई चीज या कोई कीमती पत्थर अथवा सिक्के रखे रहते हैं प्रिष्ट संख्या 115 इसे धातू मंजुशा कहते हैं प्रारंभिक स्टूप धातू मंजुशा के ऊपर रखा मिट्टी का टीला होता था बाद में टीले को इंटों से ढख दिया गया और बाद के काल में उस गुंबद नुमा धांचे को तराशे हुए पत्थरों से ढख दिया गया प्राया स्टूपों के चारों और परिक्रमा करने के लिए एक वृत्ताकार पत्थ बना होता था जिसे प्रदक्षिना पथ कहते हैं इस रास्ते को रेलिंग से घेर दिया जाता था जिसे वेदिका कहते हैं वेदिका में प्रवेश्ट द्वार बने होते थे रेलिंग तथा तोरण प्राया मूर्तिकला की सुन्दर कलाकृतियों से सजे होते थे मान चित्र साथ जो प्रिष्ट संख्या 105 में मिलेगा आप अमरावती ढूढ़िये यहां कभी एक भव्य स्टूप हुआ करता था लगभग 2000 साल पहले इस स्टूप को सजाने के लिए शिलाओं पर चित्र उकेरे गए कई बार पहाड़ियों को काट कर बनावटी गुफाएं बनाई जाती थी इस तरह की कई गुफाओं को मूर्तियों तथा चित्रों द्वारा सजाया जाता था इस काल में कुछ आरंभिक हिंदू मंदिरों का निर्मान किया गया इन मंदिरों में विष्णू, शिब तथा दुर्गा जैसे देवी देवताओं की पूजा होती थी मंदिरों का सबसे महत्वपूर्भाग गर्भ ग्रिह होता था जहां मुख्य देवी या देवता की मूर्ति को रखा जाता था इसी स्थान पर पुरोहित धार्मिक अनुष्ठान करते थे और भाक्त पूजा करते थे अक्सर गर्भ ग्रिह को एक पवितर स्थान के रूप में दिखाने के लिए भीतर गाओं जैसे मंदिरों में उसके उपर काफी उचाई तक निर्मान किया जाता था जिसे शिखर कहते थे प्रिष्ट संख्या 115 पर दो चित्र हैं इनके बारे पहले सुन ले इसके बाद हम प्रिष्ट संख्या 116 में चलेंगे यहाँ दो चित्र हैं एक चित्र में सांची के महान स्थूप का चित्र है और इसके बारे में इस प्रकार से लिखा है सांची का बहान स्टूप मध्य प्रदेश इस तरह के स्टूपों का निर्मान कई सौ सालों तक चलता रहा इस स्टूप में इंटों का प्रयोग संभौतह अशोक जिसके बारे में तुमने अध्याय साथ में पढ़ा है के जमाने का है जबकि रेलिंग और प्रवेश द्वार बाद के शासकों के काल में जोड़े गए इसी प्रिष्ट में बाई और अमरावती की एक शिल्प क्रिती है इस चित्र को देखकर इसका वर्डनन करो प्रिष्ट संख्या 116 सबसे पहले इस प्रिष्ट पर तीन चित्र हैं इनके बारे में पहले जानकारी हासिल करते हैं फिर हम पाठ की और चलेंगे इस प्रिष्ट में बाई और उपर एक चित्र है जिसके बारे में वर्डनन इस प्रकार से है उत्तर प्रदेश के भीतर गाओं का एक आरंभिक मंदिर यह लगभग 1500 साल पहले पकी इंटों और पत्थरों से बनाया गया था दाई और उपर इस प्रिष्ट में महाबली पुरम के एकाश्मिक मंदिर का चित्र है इन्हें से प्रतेक मंदिर एक ही विशाल पहाडी को तराशकर बनाया गया है इसलिए इन्हें एकाश्म या मौनोलिथ कहा गया है इंटों से बनाए जाने वाले मंदिरों से यह बिलकुल भिन्न होते थे इंट से बनी इमारतों में नीचे से इंटों की एक एक तह जोड़ते हुए उसे उपर की ओर ले जाते हैं जबकि चटान तराशकर बनाए जाने वाले मंदिरों को पत्थर काटने वाले उपर से नीचे के क्रम में बनाते हैं इन मंदिरों को बनाते समय पत्थर काटने वालों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ता होगा इसकी एक सूची बनाओ दाई और एक चित्र और है और इसका वर्णन है एहोल का दूर्गा मंदिर यह लगभग 1400 साल पहले बनाया गया था अब आईए पाठ की और प्रिश्ट संख्या 116 शिकर निर्माण के कठिन कारे के लिए सावधानी से योजना बनानी पड़ती थी अधिकतर मंदिरों में मंदप नाम की एक जगा होती थी यह एक सभागार होता था जहां लोग इकठा होते थे मान्चितर साथ जो प्रिश्ट संख्या 105 में है आपको महाबलीपुरम और एहोल नामक स्थानों को ढूरना है इन शहरों में पत्थरों से बने कुछ उत्कृष्ट मंदिर हैं उन में से कुछ इस प्रिश्ट पर दिखाए गए हैं प्रिश्ट संख्या 117 स्टूप तथा मंदिर किस तरह बनाये जाते थे? स्टूपों तथा मंदिरों को बनाने की प्रक्रिया में कई अवस्थाएं आती थी इनके लिए काफी धन खर्च होता था इसलिए आमतोर पर राजा या रानी ही इन्हें बनवाने का निश्चे करते थे पहला काम अच्छे किस्म के पत्थर ढूड कर शिला खंडों को खोद कर निकालना होता था फिर मंदिर या स्टूप के लिए सोच विचार कर तै किये गए स्थान पर शिला खंडों को पहुँचाना होता था यहाँ पत्थरों को काट छाट कर तराशने के बाद खंबों, दिवारों की चोखटों, फर्षों तथा छटों का आकार दिया जाता था इन सब के तैयार हो जाने पर सही जगाहों पर उन्हें लगाना मुश्किल का काम था इस प्रिष्ट पर कुछ चित्र दिये गए हैं, आईए सबसे पहले सुनते हैं इनका वर्डनन, बाई और इस प्रिष्ट पर उडिसा के जैन मठ का चित्र है और इसके बारे में इस प्रकार से लिखा है, एक पहाड़ी को खोद कर इस दो मनजिली इमारत को बनाया गया है आई गया, ओर यहाँ दिखाई गई गुफाओं में क्या अंतर है इसी प्रिष्ट पर पहले प्रिष्ट के नीचे एक और चित्र दिया गया है और जिसके बारे में वर्डनन इस प्रकार से है राष्ट्री संग्रहाले नई दिल्ली से एक मूर्ती का चित्र क्या तुम यहाँ देख रहे हो कि किस प्रकार गुफाओं की खुदाई की गई होगी और आईए अब सुनते हैं पार्ट इस तरह के शांदार धांचों का निर्मान करने वाले शिल्पकारों को सारा खर्च, संभौतह, राजारानी ही देते थे इसके अतिरिक्त इन स्टूपों या मंदिरों में आने वाले भक्त जो उपहार अपने साथ लाते थे उनसे इमारत की सजावट की जाती थी जैसे हाथी दात का काम करने वाले श्रमीकों के संग ने सांची के एक अलंकरित प्रवेश द्वार या तोरण को बनाने का खर्च दिया था इसकी सजावट के लिए पैसे देने वालों में ब्याबारी, क्रिशक, माला बनाने वाले, इत्र बनाने वाले, सोनार, लुहार तथा ऐसे कई स्त्रीपुरुष शामिल थे जिनके नाम खंभों, रेलिंगों तथा दिवारों पर खुदे हैं इसलिए जब तुम इन स्थानों को देखने जाओ तो याद रखना कि कितने सारे लोगों ने इने बनाने और सजाने में अपना योगदान दिया था अब तुम्हारे लिए कुछ करने को अध्याय आठ के प्रिष्ट तिरासी पर दिये गए चित्र की तरह तुम भी मंदिरों तथा स्थूपों के निर्माण के दौरान आने वाले विभिन चरणों का चित्र बनाओ इससे पहले की पाठ में चले इस प्रिष्ट में दो चित्र दिये गए हैं सबसे पहला चित्र है अजन्ता का चित्र और इसमें आप के लिए कुछ करने के लिए काम है और वो काम है कि तुम्हें इन्वे से प्रतेक चित्र में जो दिखता है उसका वर्णन करो और अब पाठ चित्रकला मान चित्र साथ में अजन्ता को ढूड़ो यह वह जगा है जहां के पहाडों में सैकडों सालों के दोरान कई गुफाएं खोदी गई इन में से ज्यादा तर बाओध भिक्षूओं के बनाएगे विहार थे इन में से कुछ को चित्रों के दोरा सजाया गया था यहां इनके कुछ उदाहरन दिये गए हैं गुफाओं के अंदर अंधेरा होने की वजह से अधिकान्ष चित्र मशालों की रोष्णी में बनाए जाते थे इन चित्रों के रंग पंदरह सौ साल बाद भी चमकदार हैं यह रंग पौधों तथा खनीजों से बनाए गये थे इन महानकृतियों को बनाने वाले कलाकार अग्यात हैं पुस्तकों की दुनिया इस युग में कई प्रसिद महाकावियों के रजना की गई इन उत्क्रिष्ट रचनाओं में स्त्री पुरुषों की वीर गाथाएं तथा देवताओं से जुड़ी कथाएं हैं करीब अठारह सौ साल पहले एक प्रसिद तमिल महाकावियों सिलप दिकारम की रचना इलांगो नामक कवी ने की इसमें कोवलन नाम के एक व्यापारी की कहानी है वह पुहार में रहता था उसकी पत्नी कनग्गी की उपेक्षा कर वह एक नर्तकी माधुई से प्रेम करने लगा बाद में वह और कनग्गी पुहार छोड़ कर मदुरे चले आए वहाँ पांटिय राजा के दरवारी जोहरी ने कोवलन पर चोरी का जूठा आरोप लगाया जिस पर राजा ने उसे प्राण दंड दे दिया कनग्गी जो अभी भी उससे प्रेम करती थी इस अन्याय के कारण दुख और रोश से भर गई उसने मदुरे शहर का विनाश कर डाला सिलप्पदी कारम से लिया गया एक वर्णन यहां कभी ने कनग्गी के दुख का इस तरह वर्णन किया है ओ मेरा दुख तो देखो तुम मुझे सांत्वना तक नहीं दे सकते क्या यह सही है कि विशुद्ध सोने से भी सुन्दर तुम्हारा शरीर बिना धुला हुआ धूल से सना यूही पड़ा है यह कहा का न्याय है कि गोधूली की इस स्वर्णिम आभा में फूल माला से ढखे सुन्दर वक्ष वाले तुम जमीन पर गिरे पड़े हो मैं अकेली असहाय और हताश होकर खड़ी हूँ क्या इश्वर नहीं है क्या इस देश में इश्वर नहीं है पर क्या उस स्थान पर इश्वर रह सकते हैं जहां राजा की तलवार निर्दोष नवागंतुख के प्राण ले लेती है क्या इश्वर नहीं है नहीं है एक और तमिल महाकाव्य मनी में खलई को करीब 1400 साल पहले सत्तनार द्वारा लिखा गया था इसमें कोवलन तथा माधवी की बेटी की कहानी है ये रचनाएं कई सदियों पहले ही खो गई थी उनकी पांडूली पियां दुबारा लगभग 100 साल पहले मिली अन्य लेखक जैसे कालिदास जिनके बारे में तुमने अध्याय दस में पढ़ा है संस्कृत में लिखते थे प्रिष्ट संख्या 120 इस प्रिष्ट पर सबसे पहले एक बॉक्स और उस बॉक्स का शीर्षक है मेग दूत का एक शलोक आईए सुनते हैं मेग दूत का एक शलोक यहां उनकी सबसे प्रसिद्ध रचना मेग दूत से एक अन्शिदिया गया है यहां एक विरही प्रेमी बरसात के बादल को अपना संदेश वाहक बनाने की कलपना करता है देखो इसमें किस तरह कभी ने बादलों को उत्तर की ओर ले जाती ठंडी हवा का वर्णन किया है वर्णन इस पकार से है तुम्हारी बौचारों से मुलायम हो उठी मिट्टी की भीनी खुश्बू से भरे हाथियों की सांस में बसी जंगली गूलर को पकाने व कहा जा सकता है अब पाठ पुरानी कहानियों का संकरन तथा संरक्षन हिंदू धर्म से जुड़ी कई कहानिया जो बहुत पहले से प्रचलित थी इसी काल में लिखी गई इनमें पुरान भी शामिल है पुरान का शाब्दिक अर्थ है प्राचीन पुरानों में विष्णु, शिव, दुर्गा या पार्वती जैसे देवी देवताओं से जुड़ी कहानिया हैं इनमें इन देवी देवताओं की पूजा की विधियां दी गई हैं इसके अतिरिक्त इनमें संसार की स्रिष्टी तथा राजाओं के बारे में भी कहानिया हैं अधिकतर पुरान सरल संस्क पढ़ने की अनुमती नहीं थी, वे भी इसे सुन सकते थे। पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे, जिसे लोग सुनने आते थे। इस युद्ध का उद्धेश पुरू वंश की राजधानी हस्तिनापूर की गद्धी प्राप्त करना था। यह कहानी तो बहुत ही पुरानी है पर आज इसे हम जिस रूप में जानते हैं यह करीब 15-100 साल पहले लिखी गई। माना जाता है कि पुरानों और महाभारत दोनों को ही व्यास नाम के रिशी ने संकरित किया था। महाभारत में ही भगवत गीता भी है जिसके बारे में तुमने अध्याय नौ में पढ़ा था। रामायन की कथा कोसल के राजगुमार राम के बारे में है। उनके पिता ने उन्हें वनवास दे दिया था। वन में उनकी पत्नी सीता का लंका के राजा रावन ने अपहरन कर लिया था। सीता को वापस पाने के लिए राम को लड़ाई लड़नी पड़ी। वे विजयी होकर कोसल की राजधानी आयोध्या लोटे। महाभारत की तरह ही रामायण भी एक प्राची इन कहानी है जिसे बाद में लिखित रूप दिया गया। संस्कृत रामायण के लेखक वालमी की माने जाते हैं। अब तुम्हारे लिए कुछ करने को। इस महादवीप के विभिन भागों में महाभारत और रामायण के भिन भिन रूप आंतर लोकप्रिये हैं। इनके आधार पर नाटक, गीत और नृत्य परमपराएं भी उभरी। पता करो कि तुम्हारे राज्य में काउन सा रूप आ अब पाठ। रेडिंगों तथा अजन्ता के चित्रों में दर्शाई जाती थी। इनमें से एक कहानी अगले प्रिष्ट पर दी गई है। प्रिष्ट संख्या 122। तो आईए सुनते हैं बॉक्स में दी गई ये कहानी, बंदर राजा की कहानी। असी हजार अनुयाईयों के साथ रहता था। इन सारे बंदरों को एक खास आम के पेड़ के फल बहुत प्रिये थे। ये आम बड़े मीठे होते थे। इतने स्वादिष्ट आम धरातल पर नहीं उगते थे। एक दिन एक पका हुआ आम गंगा नदी में गिरकर बहते बहते वारने सी पहुँच गया। उस वक्त नदी में वहां का राजा नहा रहा था। उसे यह आम मिला। उसे चक कर वह हैरान रह गया। उसने अपने राज्य के जंगलों की देख भाल करने वालों से पूछा कि क्या वे इस आम के पेड़ को ढूड सकते हैं या नहीं। वे राजा तथा उसके दरबारियों ने खूब आम खाए। रात में राजा ने देखा कि बंदर भी पके आमों का मजा ले रहे हैं। राजा को यह बात बुरी लगी और उसने उन्हें मार डालने का फैसला किया। बंदरों के राजा ने अपनी प्रजा को बचाने की एक योज पकड़े रहा जब तक उसकी सारी प्रजा ने नदी को पार ना कर लिया। पर इस प्रयास से वह इतना ठक गया कि मरनासन होकर गिर पड़ा। राजा ने जब यह सब देखा तो उसने बंदर राजा को बचाने की बड़ी कोशिश की पर सफल ना हुआ। बंदर राजा की पर उसे शोक हुआ और राजा ने उसे पूरा सम्मान दिया। मध्य भारत में भरहुत के एक स्टूप से मिले एक पत्थर पर उकेरे गए चित्र में इसे दिखाया गया है। अब तुमारे लिए कुछ करने को। क्या तुम बता सकते हो कि इसमें कहानी का कौन सा हिस्सा दि विज्ञान की पुस्तकें। इसी समय गणितग्य तथा खागोल शास्त्री आर्यभट ने संस्कृत में आर्यभट टीयम नामक पुस्तक लिखी। इसमें उन्होंने लिखा कि दिन और रात पित्वी के अपने धूरी पर चकर काटने की वजह से होते हैं। जबकि लगता है कि रोज सूर्य निकलता और डूबता है। उन्होंने ग्रहन के बारे में भी एक वईग्यानिक तर्क दिया। उन्होंने वृत्र की परिधी को मापने की भी विधी ढून निकाली। जो लगभग उतनी ही सही है जितनी की आज प्रयुक्त होने वाली विधी। वराह मिहर, ब्रह्मगुप्त और भासकर अचारे कुछ अन्य गणितग्य और खागोल वेत्ता थे जिन्होंने कई खोजें की इनके बारे में और पता लगाएं। यहां तीन बॉक्स हैं और इन तीनों बॉक्सों में अलग-अलग शीर्शक हैं। पहला शीर्शक है शून्य। आईए स गिन्ती की यह पध्धती अरबों द्वारा अपनाई गई और तब यूरोप में भी फैल गई। आज भी यह पूरी दुनिया में प्रयोग की जाती है। रोम के निवासी शून्य का प्रयोग किये बगैर गिन्ती करते थे। उसके बारे में और भी अधिक जानकारी हासिल क की कोशिश करो। दूसरा बॉक्स और इसका शीर्षक है अयूरूएद. अयूरूवेद चिकित सा विज्यान की एक विख्यात पढ़त्ती है जो प्राचीन भारत में विकसित हुई। प्राचीन भारत में आयूरूएद के दो प्रस्तिध चिकित सक्ते, चरक प्रथम, द्वितिय शताब्दी इस्वी और सुषृत जो चौती शताब्दी इस्वी में हुए चरक द्वारा रचित चरक संघिता औशधी शास्त्र की एक उल्लेखनी ये पुस्तक है अपनी रचना सुषृत संघिता में सुषृत ने शल्ले चिकिसा की विधियों का विस्त्र तुवर्नन किया है तीसरा बॉक्स और इसका शीर्शक है अन्यत्र कागज आज हमारे रोजमर्णा की जिन्दगी का हिस्सा बन गया है जो किताबें हम पढ़ते हैं वे कागज पर छपी होती है उसी तरह लिखने के लिए भी हम कागज का ही उप्योग करते हैं कागज का अविशकार करीब 1900 साल पहले काई लून नाम के व्यक्ती ने चीन में किया उसने पौधों के रेशों, कपड़ों, रस्यों और पेड़ की छालों को पीट-पीट कर लुगदी बना कर उसे पानी में भीगो दिया फिर उस लुगदी को दबा कर उसका पानी निचोड़ा और तब सुखा कर कागज बनाया आज भी हाथ से कागज बनाने के लिए इसी विधी को अपनाया जाता है कागज बनाने की तकनीक को सदियों तक गुप्त रखा गया करीब 1400 साल पहले यह कोरिया तक पहुँची इसके तुरंत बाद ही यह जापान तक फैल गई करीब 1800 साल पहले यह बगदाद में पहुँची फिर बगदाद से यह यूरोप, आफरिका और एशिया के अन्य भागों में मिली इस उप महादवीप में भी कागज की जानकारी बगदाद से ही आई जड़ा सोचो, प्राची भारत की पांडूली पियां किस चीज पर तैयार की जाती थी प्रिष्ट संख्या 124 इस प्रिष्ट में कुछ उपयोगी शब्द दिये गए हैं जिनका प्रयोग इस अध्याय में किया गया है उपयोगी शब्द हैं स्टूप, मंदिर, चित्रकला, महाकाव्य, कहानी, पुराण, गणित, विज्ञान इसी प्रिष्ट में कुछ महतोपूर्ण तिथियां भी दी गई हैं जिन तिथियों का वर्णन इस अध्याय में आया है स्टूप निर्मान की शुरुवात 2300 साल पहले अमरावती 2000 साल पहले काली दास 1100 साल पहले लौह स्तंब भीतरगाओं का मंदिर अजनटा की चित्रकारी आर्य भट 1500 साल पहले दुरगा मंदिर 1400 साल पहले आऊ याद करें एक, यहाँ पर दो कॉलम दिये गए हैं, पहले कॉलम में कुछ शब्द हैं और दूसरे कॉलम में उनका उपयोग दिया हुआ है अब आपको कॉलम एक और दो का मिलान करना है सबसे पहले कॉलम एक, स्टूप, शिखर, मंडप, गर्भग्री, प्रदक्षिनापत और अब उनका उपयोग आपको इसके पहले कॉलम से मेल कराना है देवी देवता की मूर्ती स्थापित करने की जगह टीला, स्टूप के चारो तरफ वृत्ताकार पथ मंदिर में लोगों के इकठा होने की जगह गर्भग्री के उपर लंबाई में निर्माण दो, खाली जगहों को भरो क, खाली स्थान एक बड़े गणी तक गे थे ख, खाली स्थान में देवी देवताओं की कहानिया मिलती है ग, खाली स्थान को संस्कृत रामायन का लेखक माना जाता है घ, खाली स्थान और खाली स्थान दो, तमिल, महाकाब्य है प्रिष्ट संख्या 125 आओ चर्चा करें तीन, धातूं के प्रयोग पर जिन अध्यायों में चर्चा हुई है उनकी सूची बनाओ धातू से बनी किन-किन चीजों के बारे में चर्चा हुई है या उन्हें दिखाया गया है चार, प्रिष्ट संख्या 122 पर लिखी कहानी को पढ़ो जिन राजाओं के बारे में तुमने अध्याय 5 और 10 में पढ़ा है उनसे या बंदर राजा कैसे भिन या समान था पांच, और भी जानकारी इकठी कर किसी महाकाब्य से एक कहानी सुनाओ आओ करके देखें छे, इमारतों तथा समारकों को अन्य प्रकार से सक्षम व्यक्तियों या विकलांग के लिए और अधिक प्रविष्ट योग्य कैसे बनाया जाए इसके लिए सुझावों की एक सुची बनाओ साथ, कागज के अधिक से अधिक उप्योगों की एक सुची बनाओ आठ, इस अध्याय में बताए गए स्थानों में से तुम्हें किसी एक को देखने का मौका मिले तो तुम किसे चुरोगे और क्यों प्रिष्ट संख्या 126 तिथियों पर एक नजर इस पूरी पुस्तक में हमने 2000 को शुरुआती बिंदू के रूप में रख कर घटनाओं या प्रक्रियाओं के होने की अनुमानित तिथियों की जानकारी दी है पर अन्य पुस्तकें जो तुम पढ़ते होगे उनमें तिथियों अलग तरह से लिखी होंगी इस पुस्तक में इन तिथियों के पहले करीब या लगभग लिखा गया है जैसे कि पुरा पाशाण युग अध्याय दो के लिए तिथियां लाखों वर्ष पहले के रूप में लिखी गई है मेहरगड अध्याय दो में क्रिशी तथा पशुपालन की शुरुआत की तिथि लगभग 6,000 इस्वी पूर्व दी गई है हडपा के नगरों का विकास लगभग 2700 से 1900 इसा पूर्व के बीच दी गई है महा जनपदों तथा गंगा के मैदानी इलाकों में नगरों का विकास तथा उपनिशद, जैन धर्म तथा बाउध धर्म से जुड़े विचारों का उदै लगभग 520 पूर्व पश्ची मोत्तर में सिकंदर का आक्रमन लगभग 327 से 325 इस्वी पूर्व चद्रगुफ्त मौर्य का राजा बनना लगभग 321 इस्वी पूर्व अशोक का शासनकाल लगभग 2072 से 2068 इस्वी पूर्व से 2031 इस्वी पूर्व के बीच संगम साहित्य की रचना लगभग 320 इस्वी पूर्व से 320 इस्वी कनिश्क का शासन लगभग 78 से 120 इस्वी गुप्त सामराज्य की स्थापना लगभग 320 इस्वी वल्लभी की परिशद में जैन साहित्य का संकलन लगभग 512 से 521 इस्वी पूर्ष वर्धन का शासन 606 से 647 इस्वी चीरी यात्री श्वेंत सांग का भारत आगमन 630 से 643 इस्वी पुलकेशिन द्वितिय का शासन 609 से 642 इस्वी कुछ घटनाओं के लिए जैसे की अशोक के शासन की शुरुवात की तिथी के रूप में तुम्हें एक से अधिक तिथियां देखने को मिल सकती हैं ऐसा इसलिए है कि इतिहासकार इस बात पर एक मत नहीं हो पाए हैं कि सही तिथी क्या है प्रश्न वाचक चिन के साथ दी गई तिथियां इस बात का संकेत करती हैं कि यह तिथियां निश्चित नहीं है